आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे इस नए चैनल में जिसका नाम है आपकी अपनी हवेली। ओके, तो ये क्वेश्चन नंबर हम अब हम एग्जाम्पल नंबर थ्री इसमें डिस्कस करेंगे। अभी तक हमने पहली एक्सरसाइज कंप्लीट की थी, तो इसमें हम चैप्टर वन हमारा जो Number System है उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो इसमें बोला हुआ है कि locate root two on the number line, ठीक है। तो हमने रूट टू जो है वो नंबर लाइन पे शो करके दिखाना है। तो देखो, हम इसमें सबसे पहले हम मैं आपको समझा देता हूँ पाइथागोरस थ्योरम के बारे में। I hope आप लोगों को सबको पता होगा इसके बारे में, लेकिन नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ। अगर हमारे पास कोई एक ट्राइंगल है, ओके, तो ट्राइंगल का नाम हमने दिया ए बी सी, तो उसमें जो ये वाली साइड होती है इसको इसको हम परपेंडिकुलर बोलते हैं, इसको हम हाइपोटेनियस बोलते हैं और इसको हम बेस बोलते हैं, ठीक है। तो ट्राइंगल का परपेंडिकुलर ये हो जाता है ए बी और हाइपोटेनियस ए सी और बेस बी सी हो जाता है। तो आपको याद रखना है, according to Pythagoras theorem the square of hypotenuse is equal to the sum of square of base and perpendicular, ठीक है। तो बेस एंड परपेंडिकुलर के स्क्वायर के सम के इक्वल होता है हाइपोटेनियस का स्क्वायर। तो आपको ये ध्यान में रखना है, ये चीज़ आपको हमेशा से ध्यान में रखनी है, it is very important. तो आपको ये ध्यान में रखनी है, ये थ्योरम आपको हर जगह हेल्प करेगी। तो अभी आपको ये समझनी है। तो अब इस क्वेश्चन पे आते हैं। तो इस क्वेश्चन को हम कैसे सोल्व करेंगे? सबसे पहले आप हम मान लेते हैं यहाँ पे हमने एक स्क्वायर बना लिया, ठीक है। तो ये स्क्वायर है, इसका कुछ नाम दे देते हैं ए बी सी डी। हमने इसको मान लिया कि इसकी जो साइड की लेंथ है वो वन यूनिट है, ओके। तो वन यूनिट हमने मानी। यहाँ पे मैं इसकी जो डायगोनल है उनको मिला देता हूँ। एक तरह से देखें अगर, तो अगर हम इस वाले पार्ट को देखें तो ये हमें एक ट्राइंगल बन जाता है, ठीक है। तो हम इसको एक ट्राइंगल मान लेते हैं। तो यहाँ ट्राइंगल की अगर हम बात करें तो अगर मुझे ए सी निकालना हो तो क्या ए सी वन का स्क्वायर प्लस वन के स्क्वायर का अंडर रूट ये आएगा या नहीं, यानी कि रूट टू। I hope आपको समझ में आया होगा कैसे। हमें पता है हाइपोटेनियस का square is equal to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, और परपेंडिकुलर क्या है इसमें, ये हमने माना बेस और ये परपेंडिकुलर, तो वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर यहाँ पे हमें दिखता है टू, यानी कि हाइपोटेनियस का स्क्वायर, और हाइपोटेनियस is equal to किसके इक्वल आ गई, रूट टू के। तो हमें यहाँ रूट टू के जैसी हाइपोटेनियस दिखाई देती है। तो यहाँ से देख के हमें ये लगता है कि जो रूट टू है हम उसको इस फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है, हम इसको इस फॉर्म में लिख सकते हैं। अगर यहाँ कहीं भी हमें ऐसे इस फॉर्म में बेस और परपेंडिकुलर लिखा हुआ मिलेगा तो हम उसको क्या बोलेंगे, इसकी हाइपोटेनियस रूट टू होगी, या फिर ये लेंथ अगर हमें निकालनी हुई तो वो रूट टू होगी। I hope आपको ये समझ में आया होगा कि हम रूट टू को इस तरीके की फॉर्म में भी लिख सकते हैं। तो अब हम इसको नंबर लाइन पे शो करके दिखाता हूँ मैं आपको किस तरीके से हमने इसको नंबर लाइन पे शो करना है, ठीक है।
तो देखो नंबर लाइन के बारे में अगर हम बात करें तो मैं यहाँ पे कलर चेंज कर लेता हूँ। तो देखो ये मान के चलिए हमारी नंबर लाइन है जिसमें कि यहाँ पे जीरो, यहाँ पे माइनस वन, यहाँ पे माइनस टू, इधर माइनस, यहाँ पे इधर वाली साइड तो प्लस की होती है तो ये वन, ये टू और ये थ्री, ठीक है। हमने इस तरीके से माना। तो हमने अभी मैंने आपको क्या बताया था, रूट टू को हम किस तरीके से लिख सकते हैं, ऐसे वन का स्क्वायर, वन के स्क्वायर का अंडर रूट, ठीक है। तो यहाँ पे हमें दिख रहा है ये बेस मान लिया हमने और ये परपेंडिकुलर मान लेते हैं या बेस मान लेते हैं, किसी को भी आप आगे पीछे लिख सकते हैं, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे बेस लेता हूँ, यहाँ से लेकर मैं चलो इसका कलर चेंज कर लेता हूँ, तो मैं इसको यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक, ये वन हमने वन यूनिट मेजर की, ठीक है। तो हमने मान लिया ये बेस है, तो इसको बेस को हमने वन माना, ठीक है। इसके बाद अगर मैं यहाँ पे भी वन यूनिट लेंथ मेजर कर लेता हूँ यहाँ तक और इसके ऊपर परपेंडिकुलर लेंथ खींच देता हूँ, इसके परपेंडिकुलर, ठीक है। तो इसको भी हमने वन मान लिया और इसको भी वन। तो अगर ये वाली जो साइड बनेगी तो ये एक ट्राइंगल जैसा हमको दिख रहा है या नहीं, तो हमको पता है according to Pythagoras the value of जो ये लाइन है इसको हम नाम दे देते हैं A B C, the value of A C is equal to root two. तो ये रूट टू आना चाहिए या नहीं आना चाहिए? बिल्कुल रूट टू आना चाहिए। किस तरीके से कि हमें पता है ए सी का square is equal to A B का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, ठीक है। तो ये वन का स्क्वायर, वन का स्क्वायर आ गया टू और A C is equal to under root two. तो ये आता है नहीं? तो यानी कि अगर हम ये वाली लेंथ, इस वाली लेंथ की बात करें जो मैं ये ब्लू से कर रहा हूँ, इस वाली लेंथ की, तो ये लेंथ कितनी है? ये रूट टू है। तो हमने क्या किया, अब हमने कंपास उठाया, उसके बाद कंपास को हमने यहाँ पे रखा और यहाँ से लेके यहाँ तक की लेंथ उसमें मेजर कर ली। अब अगर मैं यही लेंथ, यानी कि जो यहाँ से लेके यहाँ तक की इस तरीके से कंपास में जो लेंथ आएगी, ठीक है, ये यहाँ से लेके ये वाली लेंथ जिस पे मैं ये यहाँ ये वाली लेंथ, ठीक है, तो ये वाली लेंथ एक्चुअल में रूट टू हुई और इसी को मैं उठा के यहाँ पे कट कर देता हूँ इस तरीके से, ओके, इस तरीके से मैं इसको कट कर देता हूँ। तो जो ये आगे मैं जो नेक्स्ट कलर से, ये पिंक वाले कलर से जो मैं दिखा रहा हूँ, ओके, तो ये यहाँ से लेके यहाँ तक की जो लेंथ हुई एक्चुअल में, यहाँ से लेके यहाँ तक की जो यहाँ तक इसने कट किया था, तो ये लेंथ क्या हुई, रूट टू। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो लेंथ रूट टू हुई, ये हमने यहाँ पे शो करके दिखा दी नंबर लाइन पे। तो यही लेंथ क्या होगी, रूट टू होगी। तो हमको क्या करना है, पहले नंबर लाइन से रूट टू जैसी वैल्यू, क्योंकि ये एक्चुअल में हमको तो पता नहीं है कि एक्चुअल वैल्यू है क्या ये, ठीक है, कि जो ये, क्योंकि नंबर लाइन पे तो हमें कहीं दिखाई नहीं देती, डायरेक्ट लिखी हुई, जैसे वन लिखा हुआ है, टू लिखा हुआ है, जो हम इसको डायरेक्ट बना देंगे। तो हम इसको किस तरीके से बनाते हैं, तो हम इसको इसी तरीके से पहले हम रूट टू की वैल्यू मेज़र करेंगे, कितनी वैल्यू आई, फिर इसको हम एक आर्क के हेल्प से, यानी कि कंपास से मेजर करके आर्क, जो ये वाली एक सेगमेंट ऑफ सर्कल जिसको हम बोलते हैं, आर्क की हेल्प से जो भी हमने यहाँ पे कट किया, ये वाली जो लेंथ हो जाएगी वो हमारा रूट टू हो जाएगा। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में, जो एग्जाम्पल नंबर फोर होगा, फिर हम एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। आई होप आप लोगों को ये समझ आया होगा। ठीक है, तो थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।